अगर आप जीबन में जादा कुछ चाते हो तो फिर आपके जादातर जगा पर फिट ना होने की संभब बनाए है दुनिया के जादाता लोग बस एक एवरज लाइब जीने के लिए सेटल हो जाते है और अगर आप उनके लेबल में नीचे गिर कर नहीं रहोगे तो फिर तो समस्था है लोग देखेंगे कि आप अपने लक्स पर कॉमिटेड हो क्योंकि ये उन सब को बार बार ये याद दिलाएगा कि उन्होंने अपने सपनों का पीछा नहीं किया है सबसे बड़ा कारण जिसके बज़ा से जातता लोग अपने सपनों का पीछा नहीं करते है वो है डर वो डरते है कि वो जो कर रहे है अगर वो ना काम करे तो फिर क्या होगा उनके conscious और unconscious mind में यही चलता रहता है और वो हार माल लेते है और वो इसलिए नहीं कि उनके अंदर वो करने की समता नहीं है ना ही इसलिए कि वो जीवन की समसाव से बंदे हुए है असली कारण तो ये है कि उनके आसपास के लोग अपने सपनों को छोड़कर एक एवरेज जिन्देगी जी रहे है एक average mentality के लोग कभी भी नहीं चाहेगा कि आप जीवन में सफल बन क्योंकि उन्हें हमेशा से यही याद दिलाएगा कि उन्होंने हार मान लिया है वो लोग जब आपको आपकी dream को follow करते देखेंगे बस यही कहेंगे कि आप बदल चुके हो हाँ सची तो है आपको अपने लक्स को पाने के लिए बाखी में खुद को बदलना पड़ा है आपने अपने आपको develop किया है आपने ये बगबास तो सुने ही होंगे कि सफल इनसान लालची होती है और जीवन पैसों से जादा कीमती होती है हाँ बिलकुल यह सच है कि जीवन पैसों से जादा कीमती है लेकिन पैसों के बिना जीवन बहुती मुस्किल है अंग्रेजी में एक कहा बत है यू केन बेफिलोजपर अप्टर इव बिकम रिच बट इफिव आर पूर यू खान पी ए फिलोजपर जो भी लोग जीवन में सफल बने है वो बस चलती चले गए है जहां पर जादाता लोगों ने हार मान लिया है आप बार बार हारोगे पर विश्वास रखना कि यही अंत नहीं है आपको चलती जाना है लोग यही कहेंगे कि आपको आगे बढ़ने में यह यह लिमीटेसंस है पर वो यह जानते है कि असल में ऐसी कोई भी लिमीटेसंस नहीं होती है अभी अपना लक्स को स्थीर करो सीखते रहो और आगे बढ़ते रहो अपने मन को सांत रखो और उसे डेवलप करते जाओ अपने अंदर बस यही कॉमिटमेंट कर लो कि आप अपने लक्स से हटोगे नहीं आपकी भाग्य बस आप से मेहनत का भीक मांग रहा है अपने भाग्य का इस छोटी सी मांग को पूरी करो और जीबन में जो चाहो वो हासिल कर लो अपने को अपने अपने लो